हेलो फ्रेंड्स, तो लास्ट एपिसोड में आप लोगों ने देखा था लूफी लोग नहा लेते हैं, अच्छे कपड़े पहन लेते हैं और अब ये लोग निकल जाते हैं बैजी से मीटिंग करने के लिए। अब आइए शुरू करते हैं। स्ट्रॉ हैट पायरेट्स और बैजी पायरेट्स आमने सामने बैठे होते हैं। माहौल एकदम गंभीर होता है, दोनों पार्टियां एक दूसरे को घूर रही होती हैं। एक मौका और दोनों एक दूसरे को जान से मारने के लिए तैयार होते हैं। एक तरफ माफिया बैठा होता है, एक तरफ सच्चे दिल के स्ट्रॉ हैट पायरेट्स बैठे होते हैं। दोनों ही खतरनाक हैं, या फिर मैं बोलूं कि मुगीवारा पायरेट्स ज्यादा खतरनाक हैं। अगर इनसे आप एक बार उंगली कर दोगे तो ये आपकी उंगली तोड़ देंगे। लेकिन अब होता क्या है कि माहौल एकदम सीरियस होता है। लूफी अपना हाथ आगे बढ़ाता है, कुकीज उठाता है और खाना शुरू कर देता है, जिसके बाद माहौल एकदम ठंडा हो जाता है। बैजी बोलता है कि तुम लोग मेरे लिए एकदम बच्चों जैसे हो, तो मैं तो मैं पल भर में ही मसल दूंगा। जिसके बाद सांजी बोलता है तुम्हें लगता है तुम ऐसा कर सकते हो, अगर तुमने हमें मार दिया तो तुम्हें बिग मॉम को मारने का मौका नहीं मिलेगा, क्योंकि वहां पर कोई वेडिंग ही नहीं होगी तो तुम्हें मौका मिलेगा कहां से। बैजी बोलता है तुम सही कह रहे हो, ये बात तो सच है। नामी बोलती है कि हमें हल्के में मत लो। ब्रुक बोलता है कि जो गलती हमसे जू में हुई थी ना, अब वो गलती दोबारा नहीं होगी। जिम्बे बोलता है कि हमारे पास बातें करने का ज्यादा समय नहीं है। लूफी तुम्हारे गट्स क्या कहते हैं, हमें इनसे हाथ मिलाना चाहिए, तुम्हारा क्या फैसला है? लूफी बहुत ध्यान से देखता है, माहौल फिर दोबारा एकदम गंभीर हो जाता है। लूफी बहुत ज्यादा सीरियस होता है, ध्यान से देख रहा होता है, सोच रहा होता है कि क्या फैसला लूं, और फिर बोलता है अबे तू सीजर है ना। इसके बाद हमें दिखाया जाता है कि आखिरकार सीजर यहां पर कैसे पहुंच गया। सीजर अपनी लैब में बैठा होता है, खा पी रहा होता है और वो बोलता है कि मैं कितनी भी कोशिश कर लूं लेकिन ये एक्सपेरिमेंट सफल नहीं होगा, तो अब मैं आराम से बैठूंगा, खाऊंगा पीऊंगा और मजे करूंगा। तभी वहां पर बैजी पहुंच जाता है, जिसके बाद यहां पर जो है सीजर की हालत खराब हो जाती है। वो बोलता है कि मैं एक्सपेरिमेंट कर रहा हूं, बस जाके मामा से बोल दो कि हाँ थोड़ा टाइम लगेगा लेकिन मैं इसे कंप्लीट कर दूंगा। जिसके बाद बैजी बोलता है कि अब तुम्हें एक्सपेरिमेंट करने की कोई जरूरत नहीं है, बिग मॉम ने मुझे सिक्योरिटी का हेड बनाया है और मैं तुम्हें यहां पर लेने के लिए आया हूं, अब तुम मेरे लिए काम करोगे। और इस तरीके से सीजर वहां पर पहुंच जाता है। अब हमें सीजर दिखाया जाता है जो बोलता है कि <laughs> भाई भाई तू कैसी बात कर रहा है, मे, मेरा नाम आ, मैं बैजी का भाई हूं और मेरा नाम है गैंगस्टर गैस्टीन। लूफी बोलता है कि ओ तुम वो नहीं हो, मैं माफी चाहता हूं। जिसके बाद नामी बोलती है कि अरे पागल ये वही है।
जिसके बाद सीजर बोलता है कि तुम्हारी वजह से पता है मैं बिग मॉम के हाथों में जाके फंस गया, फिर मैं इसके हाथों में जाके फंस गया बैजी के, और बैजी के हाथों में सीजर का दिल होता है। जिसके बाद बैजी बोलता है कि देखो मुगीवारा, हमारे पास समय नहीं है बर्बाद करने के लिए, तुम हाथ मिलाना चाहते हो या नहीं मिलाना चाहते हो। लूफी सोचता है और बोलता है कि मुझे बस एक मुक्का मारने दो और फिर मैं तुमसे हाथ मिला लूंगा, क्योंकि तुमने पैकॉम को चोट पहुंचाई है। लूफी मुक्का मारने की कोशिश करता है लेकिन जिम में रोक देता है। बैजी बोलता है इसे मारने दो। अब लूफी जितने भी मुक्के मारता है सारे मुक्के सीजर के दिल पे ले लेता है। इसके बाद जिम्मे बोलता है क्या तुम दोनों बिग मॉम को पसंद करते हो? ये दोनों बोलते हैं कि नहीं। जिम में बोलता है इसका मतलब यह है कि तुम दोनों एक ही टीम में हो, देखो अगर अलग-अलग लड़ोगे तो शायद हार जाओगे, लेकिन हाँ एक साथ लड़ोगे तो जीत हो सकती है। जिसके बाद सीजर बोलता है कि मैं तुम्हारा साथ देने को तैयार हूं, ये जल्दी से खत्म करते हैं और फिर मुझे जाने दो। इसके बाद हमें दिखाया जाता है कि होल केक आइलैंड में अंडरवर्ल्ड की जो रूलर्स हैं वो भी आ चुके हैं और फिर हमें सांजी दिखाया जाता है जो बोलता है बैजी सुनो, मैं बिग मॉम को मारना नहीं चाहता हूं और ना ही मुझे कोई इंटरेस्ट है, लेकिन हां मैं तुम्हें एक बात बताना चाहता हूं कि उसकी बॉडी एकदम आयरन बलून की तरह है, उस पर कुछ भी काम नहीं करता है। पेद्रो बोलता है ये बिल्कुल सही बोल रहा है, बिग मॉम को अब मारना है तो हमें उसे एक झटके में मारना होगा और अगर वो बच गई तो वो हमें मसल देगी। जिम्बे बोलता है कि वो बहुत ही ज्यादा खतरनाक है, वो मिठाई के लिए अपने बच्चों तक को मार सकती है। ब्रुक बोलता है बैजी बिग मॉम को मारने का प्लान तुम्हारे दिमाग में कहां से आया है? जिसके बाद बैजी बोलता है कि सुनो भाइयों, अगर बिग मॉम को मारना है तो मुझे तुम्हें बस पांच सेकंड देने हैं और उसके बाद मैं उसे मार दूंगा, लेकिन हां अगर उसके बच्चे उस दौरान बीच में आ गए तो हमारा गेम खत्म। जिसके बाद सीजर मैदान में आता है। सीजर बोलता है बैजी तुमने मुझसे बोला है कि जब ये काम कंप्लीट हो जाएगा तुम मेरा दिल मुझे वापस कर दोगे और मुझे जाने दोगे। चिफॉन बोलती है कि तुम चिंता मत लो, बैजी ने जो तुमसे बोला है वो वैसे ही करेगा। अब सीजर दिखाता है कि उसने कुछ वेपन बनाए हैं जो कि बिग मॉम को मार सकते हैं। ये वेपन इतने ज्यादा जहरीले हैं कि अगर ये हवा में फैल जाएं तो इंसान को पलक झपकते ही मार सकते हैं। और ये लोग अब प्लानिंग बनाते हैं कि इन्होंने जो ये टॉक्सिक वेपन बनाया है ये सीधे बिग मॉम के शरीर में धंसा देंगे, इसे एकदम तोप के गोले की तरह बनाया है। लेकिन सवाल ये उठता है कि बिग मॉम को ये लोग कमजोर कैसे करेंगे? तो अब बैजी इन्हें बताता है मामा की एक कमजोरी है और वो है उसकी मम्मी जिसका नाम था कार्मेला। जब भी बिग मॉम टी पार्टी करती है तो उसकी फोटो वहां पर रखी होती है। एक बार मामा टी पार्टी कर रही थी और गलती से एक वेटर उस फोटो को गिरा देता है, जिसके बाद बिग मॉम एकदम से कमजोर हो जाती है। वो अपने घुटनों पर आ जाती है और उसके घुटनों से खून निकलने लगता है। तो इसका मतलब बिग मॉम कमजोर होती है। लेकिन मैं तुम्हें बता देता हूं कि वो फोटो टूटने के बाद तीन सेकंड लगते हैं, उसके बाद ही बिग मॉम कमजोर होती है।
और हाँ, जो उसकी कॉन्करर हाकी है वो भी उसी दौरान अवेकन हो जाती है। मतलब कि हमें कुल मिला के पांच सेकंड चाहिए और अगर कोई बच्चा बीच में आ गया तो परेशानी खड़ी हो जाएगी। मुगीवारा, मैं चाहता हूं कि उन बच्चों को तुम रोकोगे। जिसके बाद लूफी बोलता है ठीक है, मैं ये करने को तैयार हूं। चिफॉन बोलती है लूफी तुम कार्मेला की फोटो तोड़ने वाले हो, तुम्हें पता है ये कितना ज्यादा खतरनाक है। ब्रुक बोलता है दोबारा सोच लो। लूफी बोलता है कि तुम चिंता मत लो, मेरी एंट्री एकदम धांसू होने वाली है। बैजी बोलता है मुगीवारा एक बात बताओ, तुम्हें पता है ना तुम्हें फोटो कब तोड़नी है? वो बोलता है कि हाँ मुझे पता है कि फोटो कब तोड़नी है, जब सांजी और पुडिंग करीब आएंगे तब मुझे ये फोटो तोड़नी है। ब्रुक बोलता है वैसे ये प्लान ठीक है क्योंकि जब सांजी और पुडिंग करीब होंगे तो सबका ध्यान इनके ऊपर होगा और ये वही समय है जब पुडिंग सांजी को गोली मारेगी। सांजी बोलता है कि तुम मेरी चिंता मत लो, मैं उस बुलेट से बच जाऊंगा। तो अब बैजी बताता है कि सुनो लूफी, तुम फोटो तोड़ोगे, इसके बाद यहां पर जो बिग मॉम है वो एकदम चीखना शुरू कर देगी। फिर हम लोग अपने इनविजिबल सिम्फोनिया पहन लेंगे जिससे हम लोग ठीक होंगे, लेकिन वहां पर जो लोग होंगे वो एकदम से पैनिक हो जाएंगे। जिसके बाद तुम लोग जर्मा की फैमिली को बचा लेना और इसके बाद हमारा के एक्स लॉन्चर मैदान में आएगा और हम लोग बिग मॉम को मार देंगे। लेकिन एक बात ध्यान रखना कि ये सारा काम दस सेकंड्स के अंदर होगा। जिसके बाद पेद्रो बोलता है इसका मतलब हमारी जो रेस है वो समय के साथ है, अगर हम लोग चूके तो हम सब मारे जाएंगे। बैजी बताता है कि जो हमारा प्लान है वो काफी ज्यादा मुगीवारा के ऊपर डिपेंड करता है। इसके बाद बात होती है कि हम लोग यहां से निकलेंगे कैसे। तो बैजी बताता है कि सुनो, जितनी जल्दी हम लोग बिग मॉम को मार देंगे उतनी जल्दी हम यहां से निकलेंगे। और हाँ, इस प्लान का हिस्सा सीजर भी होगा। सीजर उड़ सकता है तो वो मिरर को बहुत जल्दी कनेक्ट कर देगा मिरर डायमेंशन से, और तुम लोग ब्रूली को लेके आए हो, ये तुमने बहुत बेहतरीन काम किया है। दोस्तों इनका जो भागने का प्लान है वो है मिरर डायमेंशन से कि हम लोग यहां से आराम से निकल जाएंगे। लेकिन पेद्रो बोलता है कि ये इतना आसान भी नहीं होने वाला है, तो हमें चौकन्ना रहना पड़ेगा। जिसके बाद सांजी बोलता है कि सुनो, शादी में बहुत कम समय बचा है तो मुझे चलना होगा। बैजी बोलता है कि मुझे भी चलना होगा क्योंकि मुझे भी फेक सिक्योरिटी तो इन्हें दिखानी ही पड़ेगी। और जो लूफी होता है वो बहुत ही ज्यादा एक्साइटेड है अपने रोल को लेकर और वो बहुत ही ज्यादा खुश भी है। इसके बाद हमें मॉन्डोर दिखाया जाता है जो कि काफी ज्यादा गुस्से में होता है बॉबिन की लाश को देखकर। अब वो बोलता है कि इसे किसने मारा है, क्या किसी ने खूनी को देखा है? वो लोग बोलते हैं कि हमने खूनी को नहीं देखा है। क्या इसे मुगीवारा ने मारा है? गालेट्टे बोलती है तुम कैसी बातें कर रहे हो, मुगीवारा को ओपेरा भैया ने मार दिया है। जिसके बाद मॉन्डोर बोलता है कि जब तक मैं मुगीवारा की लाश नहीं देख लेता हूं मुझे यकीन नहीं होगा। फिर ये लोग सांजी के कमरे में पहुंच जाते हैं, गेट पीटना शुरू करते हैं, लेकिन गेट नहीं खुलता है।
एग प्लांट की हालत खराब हो जाती है क्योंकि उसे लगता है कि अगर इन्हें पता पड़ गया कि सांजी कमरे में नहीं था पूरे टाइम तो ये लोग मुझे जान से मार देंगे। वो गेट नहीं खोलता है, लेकिन फिर गेट खुलता है। मॉन्डोर की नजर पड़ती है कि सांजी उसके सामने खड़ा होता है। सांजी बोलता है तुम्हें क्या चाहिए? मॉन्डोर बोलता है क्या तुम रात भर से इसी कमरे में थे? सांजी बोलता है कि हाँ मैं इसी कमरे में था। मॉन्डोर बोलता है सबूत चाहिए मुझे। जिसके बाद सांजी बोलता है एग प्लांट इसे बताओ। एग प्लांट बोलता है भैया ये रात भर से इसी कमरे में था। जिसके बाद मॉन्डोर बोलता है तुम्हें पता है मुगीवारा मारा गया है, लेकिन मुझे यकीन नहीं है, मुझे लगता है कि वो जिंदा है और वो कुछ प्लान बना रहा है। जिसके बाद सांजी बोलता है वो जिंदा है या मर गया है मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता है, मैं जर्मा का प्रिंस हूं और मुझे शादी करनी है, अगर मैं लेट होऊंगा तो मेरे ख्याल से बिग मॉम गुस्सा होगी। जिसके बाद वो लोग वहां से चले जाते हैं। इसके बाद हमें दिखाया जाता है कि होल केक आइलैंड के लोग झूम रहे होते हैं क्योंकि आज शादी होने वाली है। इसके बाद हमें जर्मा किंगडम के लोग दिखाए जाते हैं, वो भी बहुत ज्यादा खुश होते हैं क्योंकि शादी होने वाली है। इसके बाद हमें दिखाया जाता है कि एक वेटर आता है या फिर बोलूं मैं नौकर आता है जो बोलता है कि जज सर बाकी सब आप लोग तैयार हो गए हो क्या? तो यहां पर हमें दिखाया जाता है कि जज लोग तैयार हो रहे हैं। इसके बाद हमें दिखाया जाता है कि अलादीन ने पैकॉम को बांध दिया है और वो लोग होल केक से निकलने की तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि जब जिम्बे को यह पता पड़ा था कि पैकॉम की स्टोरी क्या है तो वो समझ गया था कि सांजी की जान खतरे में है और अगर सांजी की जान खतरे में है तो मुगीवारा लूफी उसे जरूर बचाएगा। लेकिन बिग मॉम का खतरा देखते हुए जिम्बे समझ गया है कि यहां पर सबकी जान खतरे में पड़ जाएगी, तो वो फैसला करता है कि मैं अपने कैप्टन की मदद जरूर करूंगा चाहे मेरी जान क्यों ना चली जाए। अलादीन बोलता है कि ठीक है तो मैं मुगीवारा का साथ देना है तो दो, लेकिन प्लीज अपनी जान का भी ख्याल रखना। और हाँ, हम लोग जा रहे हैं वापस फिशमैन आइलैंड, अगर बिग मॉम वहां पर हमला करती है तो हम अपनी जान लगा देंगे अपने आइलैंड को बचाने के लिए। इसके बाद ये सब अलग-अलग हो जाते हैं। सांजी शादी की तैयारी कर लेता है, कपड़े पहन लेता है और निकलने की तैयारी कर रहा होता है। इसके बाद हमें दिखाई जाती है पुडिंग, जो बोलती है आज शादी के दौरान मैं सांजी को जान से मार दूंगी, लेकिन मैं बिल्कुल नहीं चाहती हूं कि उसका खून मेरे कपड़ों पे गिरे, नहीं तो सब लोग मुझे खूनी कहने लगेंगे और जो मेरी छवि है वो एकदम से खराब हो जाएगी। खैर छोड़ो इस बात को और यहीं पर एपिसोड खत्म हो जाता है। मिलता हूं अगली वीडियो में, जब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, कोरोना से सावधान, गुड बाय।